हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Today Talk के इस वीडियो में। दोस्तों राजस्थान पुलिस के रिजल्ट को लेकर ऑफिशियली न्यूज़ आ चुकी है, मैं आपको अपडेट इस वीडियो में देने वाला हूं और ये न्यूज़ कटिंग है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। दोस्तों अब जो रिजल्ट खत्म होने वाला है, साथ ही इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रिजल्ट आने के कितने दिन बाद आपका फिजिकल होगा और काफ़ी बच्चे अभी भी कट ऑफ के बारे में कंफ्यूज है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कितने नंबर है तो आप फिजिकल की तैयारी अभी से शुरू कर दें। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको राजस्थान पुलिस के रिजल्ट के पहले जो आपकी फाइनल आंसर की आएगी उसके बारे में भी बात करने वाला हूं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, राजस्थान वनपाल और वनरक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी हमने इस चैनल पर शुरू करवा दी है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर ले ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम में आपको important notes, PDF, MCQ type question और जो भी न्यूज़ अपडेट होती है वो देता रहता हूं, तो टेलीग्राम चैनल को आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं उस न्यूज़ की ओर जो राजस्थान पुलिस के एग्जाम को लेकर आज ही आई है। तो यहाँ आपके सामने ये एक न्यूज़ कटिंग है जो आज की ही न्यूज़ कटिंग है। 12 लाख ओएमआर की स्कैनिंग पूरी हो चुकी है, आपकी जो कॉपियां हैं उनकी स्कैनिंग पूरी हो चुकी है, जांच नहीं हुई है, स्कैनिंग हुई है, तो स्कैनिंग पूरी हो गई है। जनवरी तक आएंगे आपके नतीजे। अब कब आएंगे, कितनी तारीख को आएंगे, ये मैं आपको आगे बताने वाला हूं। दोस्तों यहाँ पर इस न्यूज़ में लिखा है 5000 से ज़्यादा पदों के लिए नवंबर के पहले सप्ताह में आयोजित हुई कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में शामिल हुए करीब 12 लाख अभ्यर्थियों की ओएमआर सीट की स्कैनिंग पूरी हो चुकी है और स्कैनिंग के बाद अब जो आपकी 25 दिसंबर तक फाइनल आंसर की जारी कर दी जाएगी। अभी दोस्तों जो आपके आंसर की आई थी ये फाइनल आंसर की नहीं थी, इसके ऊपर आपने ऑब्जेक्शन किया था, जो क्वेश्चन इसमें रॉन्ग प्रिंट थे या ऑप्शन रॉन्ग थे उनके ऊपर आपने ऑब्जेक्शन किया, तो उनमें अब जो भी इंप्रूवमेंट होगा उसके बाद में आपकी 25 दिसंबर को फाइनल आंसर की है वो जारी कर दी जाएगी। और फाइनल आंसर की जारी करने के बाद में आपकी ओएमआर सीट जांचने का काम है वो शुरू किया जाएगा, क्योंकि फाइनल आंसर की आने के बाद ही ओएमआर सीट की जांच होती है, क्योंकि उसमें जो क्वेश्चन जो गलत होते हैं उसके आधार पर उसमें ओएमआर सीट में आपके नंबर है वो दिए जाते हैं। इसके बाद में दोस्तों जनवरी के आखिरी सप्ताह तक भर्ती परीक्षा का नतीजा आने की यहाँ पर बात कही है। तो मेरा यहाँ मानना है दोस्तों का आपका जो रिजल्ट है वो 10 से लेकर 15 जनवरी के बीच डिक्लेयर हो जाएगा, यानी कि जनवरी के बीच में, बीच के सप्ताह में आपका रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो जाएगा। यहाँ पर बता रखा है कि जो रिजल्ट है ये जनवरी के लास्ट जो सप्ताह है उसके अंदर जारी होगा, लेकिन जो सूत्रों से जानकारी मिली है, जो पुलिस विभाग से जानकारी मिली है, उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं कि 10 से लेकर 15 जनवरी तक आपका रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो जाएगा। आपका क्या मानना है ये कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि रिजल्ट के कितने दिन बाद आपका फिजिकल होगा। तो दोस्तों रिजल्ट आने के लगभग 30 से 45 दिनों के बाद आपका जो फिजिकल है वो लिया जाएगा। तो आपके पास रिजल्ट आने के बाद कम से कम 30 या ज़्यादा से ज़्यादा 45 दिन का समय आपको दिया जा सकता है आपके फिजिकल की तैयारी के लिए। अब दोस्तों वो नंबर बता देता हूं जिसके आधार पर आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो कट ऑफ पे नहीं जाएंगे, मैंने एक वीडियो आपको कट ऑफ पे पहले ही बनाकर दिया है, अगर नहीं देखा है तो आप चैनल पेज पर जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं खाली आपको सेफ स्कोर के नंबर बताऊंगा जिससे आप अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके 48 मार्क्स बन रहे हैं तो आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। 48 मार्क्स जिन बच्चों के बन रहे हैं वो अभी रेस में अच्छे तरीके से शामिल है और उनको फिजिकल की तैयारी करना चाहिए। आगे की बात अलग है, लेकिन उनको ये चांस है, ये लेना ज़रूरी है। 48 मार्क्स अगर आपके बन रहे हैं तो आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिएगा। और जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको अपडेट देती है, आगे जो भी न्यूज़ आती रहेगी वो मैं आपको अपडेट करवाता रहूँगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने मोबाइल के किसी भी एक एजुकेशनल ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।